Hello everyone, welcome you all in our online learning platform Let's Study India. आज के इस वीडियो में हम Types Of Chromatography के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके की chromatography होती हैं उनका क्या प्रिंसिपल है, वो कैसे वर्क करते हैं और ये सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो होता है वो paper chromatography. सबसे पहली जो बात हम करेंगे वो paper chromatography की बात करेंगे। paper chromatography, chromatography क्या था? chromatography क्या होता है? किसी भी मिक्सचर से उसके कंपोनेंट्स को अलग करना। मान लीजिए कि ये कोई मिक्सचर है हमारे पास, इसमें अलग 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 कंपोनेंट्स प्रेजेंट हैं, तो इस कंपोनेंट्स को सेपरेट करने की जो टेक्निक होती है, जिस टेक्निक से हम इस कंपोनेंट्स को सेपरेट आउट करते हैं, इसी टेक्निक को हम कहते हैं chromatography. अब बात आती है paper chromatography की। तो करना तो हमें वही चीजें हैं, मिक्सचर से उसके कंपोनेंट्स को सेपरेट करना है, लेकिन ये सेपरेशन में यूज क्या करेंगे हम? paper chromatography पेपर यूज करेंगे या वॉट्समैन पेपर जिसको कहते हैं वो पेपर यूज करेंगे। इससे क्या होगा कि हम क्या करेंगे, किसी भी एक मिक्सचर से उसके कंपोनेंट्स को अलग कर लेंगे। तो इस मेथड को हम कहेंगे paper chromatography. क्यों? क्योंकि इसमें हम पेपर का यूज कर रहे हैं। तो पेपर कैसा होता है, देखिए ये आपका एक ऐसे हम पेपर को ले लेते हैं कट करके। एक पेपर को हम लेते हैं, उसमें हम कुछ दूरी पे लगभग एक सेंटीमीटर कह लीजिए या दो सेंटीमीटर पे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। ये लाइन को हम कहते हैं कि सैंपल लाइन है। इसी लाइन पे हम क्या करते हैं, सैंपल्स को पुट करते हैं। मान लीजिए हम इस पे डिफरेंट डिफरेंट सैंपल्स को यहाँ पे पुट कर दे रहे हैं, ठीक है। एक पेपर लिया हमने, उस पे लाइन ड्रॉ किया, सैंपल लाइन, उस पे हम सैंपल्स को पोर कर दिए, ड्रॉप, सैंपल्स के ड्रॉप डाल देते हैं। अब हमें क्या करना है, मेरे हमारे पास एक जार होना चाहिए। मान लीजिए कि एक कोई जार है ऐसी, ग्लास की हो सकती है या जिस भी चीज की ग्लास की हो तो ज्यादा बेटर है। और ये जार का प्रॉपर लिड होना चाहिए जिससे हम उस जार को बंद कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, सॉल्वेंट प्रिपेयर करते हैं और इस सॉल्वेंट को इस जार में डाल करके बंद कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। ये जार बंद है थोड़ी देर के लिए, ये सॉल्वेंट जो है वो अच्छी तरीके से अपना सेट हो जाए ताकि उसके बाद हम इस पेपर को उठा करके सॉल्वेंट में डिप करते हैं। तो पेपर को पूरा डिप नहीं कर देना है, पेपर को ऐसे इसमें डिप करना है कि ये जो हमने सैंपल डाला है ये सैंपल इस सॉल्वेंट में न जाए।
सैंपल जो है वो सॉल्वेंट में नहीं डूबना चाहिए, क्योंकि आप सोचो कि अगर सैंपल सॉल्वेंट में डूब जाता है तो डूबने के बाद क्या होगा, ये जो है ये सॉल्वेंट में घुल जाएगा। हमें ये नहीं कराना है। हम क्या करेंगे कि इस पेपर को उठा के सॉल्वेंट में डालेंगे और ऐसे डालेंगे कि ये जो हमारा, जैसे मान लीजिए ये है, तो ये हमारा सैंपल जो हमने लोड करा है, सैंपल जो हमने लोडिंग करी है, वो सैंपल इसमें नहीं डूबना चाहिए। अब क्या होगा, फिर हम इस पेपर को यहाँ पे किसी क्लिप से या हम लोगों ने जब करा था तो उसको धागे से बांध करके, धागे को इसके बाहर निकाल के ढक्कन को, लिड को उसके एकदम टाइट बंद कर दिया था, तो पेपर जो है उत-, उतने पे ही रहेगा। अब पेपर का जो नीचे का हिस्सा है वो सॉल्वेंट से कनेक्टेड है, सॉल्वेंट के कनेक्ट में है। तो क्या होगा कि जो सॉल्वेंट है वो मोबाइल फेज की तरह काम करता है और वो क्या करेगा, वो मूवमेंट करना स्टार्ट करेगा। मूवमेंट करना कैसा स्टार्ट करेगा, जैसे आप इसको देख रहे हो, यहाँ पे हमने पेपर को लगाया है, यहाँ तक सॉल्वेंट है। अब ये सॉल्वेंट इस पेपर के कैपिलरी एक्शन के थ्रू ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट करेगा। तो कुछ ऊपर सैंपल्स हैं, तो जब ये सॉल्वेंट सैंपल से होता हुआ ऊपर की तरफ मूव करेगा तो ये सैंपल्स जो हैं ये भी मूव करना स्टार्ट करेंगे। इसके साथ इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो भी क्या होंगे, मूव। इसमें क्या होगा, ये पेपर जो है ये स्टेशनरी फेज की तरह काम करेगा और ये जो मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे हैं वो कैसे होंगे, मोबाइल फेज की तरह काम करेंगे। अब उसके बाद ये सेपरेट होना स्टार्ट होंगे। देखिए यहाँ पे कैसे सेपरेट हो रहे हैं, सेपरेट होना स्टार्ट होंगे तो हमें उस पे अलग-अलग डॉट्स दिखेंगे या अलग-अलग पैच दिखेंगे, जिससे हमें ये पता चलेगा कि हाँ क्या है कि यहाँ तक सैंपल मूव करा है या कंपोनेंट जो है वो हमारा यहाँ तक मूव करा है। फिर हम क्या करते हैं, आरएफ वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। इससे क्या करते हैं हम, आरएफ वैल्यू को, आरएफ वैल्यू बोले तो रिटार्डेशन फैक्टर, रिटार्डेशन फैक्टर को कैलकुलेट करते हैं। कैसे कैलकुलेट करते हैं, हम क्या करते हैं, आरएफ वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए मान लीजिए जिस कंपोनेंट की आरएफ वैल्यू कैलकुलेट करनी है हमें, मान लीजिए इस कंपोनेंट की आरएफ वैल्यू को कैलकुलेट करनी है, तो हम इसका डिस्टेंस देखते हैं कि इसने कितना ट्रैवल करा है अपॉन में सॉल्वेंट हमारा कितना ट्रैवल किया है। आरएफ वैल्यू इक्वल टू क्या होता है, distance travelled by components अपॉन में डिस्टेंस ट्रेवल बाय सॉल्वेंट। ठीक है, ये आरएफ वैल्यू को कैलकुलेट करता है। लेकिन एक चीज है, मान लीजिए जरूरी नहीं है कि हमारा जो कंपोनेंट है वो जब ट्रेवल कर गया तो हमें ऐसे ही दिख जाए, ये कंपलसरी नहीं है। तो हम क्या करते हैं, मान लीजिए ये पेपर, जैसे आप अमाइनो एसिड का जब chromatography करेंगे तो अमाइनो एसिड का जब हम करते हैं तो हमें जो ये पेपर रहता है उस पेपर पे हमें कोई स्पॉट, कोई कलर नहीं दिखता है अलग से। तो हमें क्या करना पड़ता है, इस पेपर पे निनहाइड्रिन का स्प्रे करना पड़ता है। जब हम निनहाइड्रिन से स्प्रे करते हैं तब हमें क्या होता है, कलर जो होता है वो दिखने लगता है कि हाँ ये स्पॉट यहाँ से यहाँ तक है। तो उसके बाद आप उसकी आरएफ वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हो। आरएफ वैल्यू जहां तक कंपोनेंट ट्रैवल करा है उस डिस्टेंस को देख लो। उसके बाद पूरा सॉल्वेंट, जिसको हम क्या कहते हैं, सॉल्वेंट फ्रंट, क्या कहते हैं, सॉल्वेंट फ्रंट कहते हैं। तो पूरा देख लेते हैं हम कि क्या हुआ है। ये paper chromatography है। अब paper chromatography की बात करें तो paper chromatography जो होता है ये भी फर्दर कई टाइप्स के होते हैं। जैसे एक होता है एसेंडिंग, एसेंडिंग paper chromatography. ठीक, एसेंडिंग paper chromatography में क्या होता है कि चीजें, जैसे ये वाला जो हमारा है यहाँ पे क्या हो रहा है, नीचे से ऊपर की तरफ जा रही हैं। एसेंडिंग मतलब क्या पढ़ते हैं, छोटे से बड़ा। तो ये हमारा जो सॉल्वेंट का फ्लो है ये क्या है हमारा, ये सॉल्वेंट का फ्लो हमारा इस डायरेक्शन में है। ठीक, तो इसको हम कहते हैं एसेंडिंग paper chromatography. लेकिन अगर आप इसको उल्टा कर दो, ये कुछ ऐसा है और यहाँ पे एक टैंक लगा हो जिसमें सॉल्वेंट प्रेजेंट हो। अब क्या हो रहा है, चीजें पलट गई। ये वो टैंक है, टैंक कंटेन सॉल्वेंट, ये वो टैंक है जिसमें सॉल्वेंट है। तो अब क्या होगा, यहां से सॉल्वेंट जो है ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट करेगा। सॉल्वेंट क्या करेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट करेगा। तो इसको हम कहते हैं डिसेंडिंग paper chromatography. एसेंडिंग हो गया जब उसका डायरेक्शन नीचे से ऊपर की तरफ था, लेकिन डिसेंडिंग कब होगा, जब उसका डायरेक्शन ऊपर से नीचे की तरफ होगा। तो ये था paper chromatography के बारे में।
नेक्स्ट देखते हैं आयन एक्सचेंज chromatography. क्या है आयन एक्सचेंज chromatography? तो करना chromatography ही है, लेकिन जो हम मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन करेंगे, जो उसके कंपोनेंट्स का सेपरेशन करेंगे, वो किसके बेसिस पे करेंगे? वो आयंस के बेसिस पे करेंगे। तो आयंस कितने होते हैं? दो, या तो कैटायन या एनायन। <coughs> ठीक, या तो कैटायन होता है या तो एनायन होता है। तो इसमें क्या होता है, हम एक कॉलम लेते हैं, कॉलम ले लो या ब्यूरेट जिसको कह लेते हो आप, कुछ भी ऐसा ले लेते हैं। उसमें हम क्या करते हैं कि कुछ बीड्स को डाल देते हैं, ठीक है, कुछ बीड्स को डाल देते हैं। अब वो बीड्स क्या करती हैं, वो बीड्स जो हैं वही स्टेशनरी फेज की तरह इसमें काम करती हैं। हमने बीड्स को जब हम डालते हैं, मान लीजिए ये हमारा कॉलम है, इस कॉलम में हम बीड्स को डाल रहे हैं, ठीक, ये बीड्स हैं, तो ये बीड्स क्या है, इनके अंदर मैट्रिक्स फिल रहेगा, इन बीड्स के अंदर मैट्रिक्स फिल होता है और ये स्टेशनरी फेज की तरह एक्ट करती हैं। किसकी तरह एक्ट करती हैं? स्टेशनरी फेज की तरह एक्ट करती हैं। अब क्या होगा, इस बीड्स से कुछ फंक्शनल ग्रुप अटैच्ड होते हैं, इस बीड से कुछ फंक्शनल ग्रुप अटैच होंगे। अब वो या तो पॉजिटिव होंगे या तो नेगेटिव होंगे। अब आप सोचो कि अगर इस बीड से पॉजिटिव अटैच्ड हैं तो जब हम किसी सॉल्वेंट को या किसी बफर को इसमें डालेंगे, मान लीजिए पहले हम क्या करेंगे कि आप इसमें एक बफर को डाल देंगे, बफर को डालने के बाद हम अपना सैंपल डाल देंगे। तो अगर इस बीड से positive group, positive functional group attached है तो इस सॉल्वेंट में जो हमने सैंपल डाला है उसमें जितने भी निगेटिव होंगे वो इनको अट्रैक्ट कर लेंगे, तो वो निगेटिव वाले को रोक लेंगे। और अगर वही ये पॉजिटिव रहेगा तो किसको करेगा, निगेटिव वाले को, निगेटिव रहेगा तो पॉजिटिव वाले को अट्रैक्ट कर लेगा। क्या करते हैं इसमें, purification of components on the basis of their charge. उस पे क्या चार्ज प्रेजेंट है, उस चार्ज के बेसिस पर हम इसका प्यूरिफिकेशन करते हैं कि जिस मॉलिक्यूल का प्यूरिफिकेशन करना है उस पे क्या चार्ज प्रेजेंट है, चार्ज के बेसिस पे इसका प्यूरिफिकेशन हम कर लेते हैं। तो इसमें कॉलम को हम कुछ बीड्स से भर देते हैं। ये बीड्स जो होती हैं ये ऐसी होनी चाहिए कि पहले तो इसके अंदर मैट्रिक्स भरा होना चाहिए और दूसरा ये बीड्स ऐसे होने चाहिए जो पीएच के वेरिएशन को टॉलरेट कर पाएं। लाइक पीएच में अगर हम वेरिएशन करा रहे हैं तो ऐसा ना हो कि ये खराब हो जाए, ये डीजनरेट हो जाए या डिस्ट्रॉय हो जाए, नहीं, ये पीएच के वेरिएशन को टॉलरेट कर पाएं, ऐसे बीड्स इसमें होने चाहिए, हाई रेंज ऑफ पीएच को ये टॉलरेट कर पाएं। और इसमें जो मैट्रिक्स भरी जो बीड्स रहती है वो किसका काम करती है, स्टेशनरी फेज का काम करती है, मैंने अभी बताया, ठीक। फिर सैंपल को हम मिक्स करते हैं बफर के साथ और उसको हम इस कॉलम में पोर कर देते हैं।
अब आप सोचो कि यहाँ पे बीड्स लगी हुई है, ये तो मूवमेंट कर नहीं रही है। जब हमने सैंपल के साथ बफर को मिक्स करके डाला तो वो इस पे ऐसे मूवमेंट शो करेंगी। तो वो किसकी तरह काम करेंगी? वो मोबाइल फेस की तरह काम करेंगी। ठीक, तो <clears throat> वहां पे यही वाला कॉन्सेप्ट लगता है कि अगर मान लीजिए आपके कॉलम में ये बीड्स हैं, इन बीड्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट हैं, तो हम इनको कहते हैं कटायन आयन एक्सचेंज chromatography. ये कौन सा टाइप होता है? कटायन आयन एक्सचेंज chromatography वाला टाइप्स होता है। वहीं अगर बीड्स के साथ निगेटिव ग्रुप प्रेजेंट हैं तो हम इनको कहते हैं एनायन आयन एक्सचेंज chromatography. क्या कहते हैं? अनायन एक्सचेंज chromatography. अब आप सोचो कि ये कॉलम है, ठीक है, अब जब हम इसमें सैंपल को डाल रहे हैं तो जो निगेटिव वाले होंगे वो इनके साथ कोवैलेंट बॉन्ड से जुड़ जाएंगे, ठीक है, इसी तरीके से इधर भी जुड़ जाएंगे, वो पूरा कोवैलेंट बॉन्ड से जुड़ जाएंगे। अब हम क्या करेंगे कि जो इसमें मतलब जो इसमें आ, इसकी वॉशिंग करेंगे, इसकी वॉशिंग करेंगे तो वॉशिंग में क्या होगा कि जो अनवांटेड चीजें होंगी या जो बाइंड नहीं हुई रहेंगी वो वॉश आउट होकर के बाहर आ जाएंगे, हम और हम उसको क्या करेंगे, एक बीकर में से कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, हमारा जो डिजायर, मतलब ये जो निगेटिव वाले थे ये हमारे डिजायर्ड हैं, क्योंकि भाई हमको पता है कि हमको निगेटिव वाले करना है कि पॉजिटिव वाले को सेपरेट करना है। तो हमें अगर निगेटिव वाले को सेपरेट करना है तो हम कटायन वाले में कराएंगे, पॉजिटिव वाले को सेपरेट करना है तो एनायन वाले में कराएंगे। तो उसके बाद क्या होगा, पहले तो हम वॉशिंग करके अनवांटेड जो भी है या जो एक्स्ट्रा है, जो बॉन्ड नहीं बना पाए हैं, उनको निकाल लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, अब हमारी कोशिश क्या है कि हमें ये निगेटिव वाले चाहिए क्योंकि हमारे यही डिजायर्ड थे। तो अब हम क्या करेंगे, इस पे सॉल्यूशन या मान लीजिए आप सॉल्ट या सॉल्ट या बफर सॉल्यूशन डालते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, सॉल्ट या बफर सॉल्यूशन, सॉल्ट या बफर। तो मान लीजिए अगर हमने सॉल्ट ले रहे हैं तो सॉल्ट में क्या होता है, NaCl, ठीक है, जिसमें Na plus और Cl minus. तो अब जब हम इसमें सॉल्ट सॉल्यूशन को डालेंगे तो ये Na plus या Cl minus जो है, ये सॉल्ट क्या करेगा, इसके कोवैलेंट बॉन्ड को ब्रेक करेगा, और जैसे ही इसके कोवैलेंट बॉन्ड्स ब्रेक होंगे तो ये जो मॉलिक्यूल्स थे वो भी नीचे आएंगे और हम उसको एक अलग बीकर में कलेक्ट कर लेंगे।
अब आप सोचो हम क्या कहते हैं, एक्सचेंज हो रहा है। यहां पे मान लीजिए कोई एक पॉजिटिव ग्रुप पहले से जुड़ा हुआ है और हम क्या कर रहे हैं, Na plus को इसमें डाल रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, ये Na plus क्या कर रहा है, इसको रिप्लेस करके खुद जाकर के बाइंड हो जा रहा है। तो एक एक्सचेंज हो रहा है। जो हमें जो डिजायर रिजल्ट था हमारा वो हमें कैसे मिल रहा है, ये Na plus जो है ये क्या करता है, इसको हटा करके खुद बाइंड हो जा रहा है। हटा करके बाइंड हो रहा है तो एक्सचेंज कर रहा है ना, कुछ को हटा रहा है तो कुछ को दे रहा है। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं आयन एक्सचेंज chromatography. ये एक्सचेंज जो हो रहा है वो आयंस के बेसिस पे हो रहा है और chromatography की प्रोसेस तो हो ही रही है, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, आयन एक्सचेंज chromatography. तो उसके बाद हम क्या करते हैं कि इसमें जब ये रिलीज आउट होते हैं फिर इनको हम एक बीकर में कंटेन कर लेते हैं या कलेक्ट कर लेते हैं, तो उसके बाद ये हमारा रिजल्ट है। फिर इसको डिटेक्ट करने के लिए हमारे पास एक ग्राफ मेथड होता है, जिस ग्राफ मेथड पर हम इसको डिटेक्ट करते हैं और हम देखते हैं कि इस पे जब ग्राफ्स आते हैं तो मतलब कि ये सीधी लाइन है, तो सीधी लाइन का मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट पास आउट कर रहा है, मॉलिक्यूल्स नहीं निकल रहे हैं। लेकिन अगर इसमें पीक का फॉर्मेशन दिखता है तो हमें ये लगता है कि हाँ मॉलिक्यूल्स भी बाहर आ रहे हैं, और इसी तरीके से हम आयन एक्सचेंज chromatography कर लेते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो अनायनिक और कटायन और अनायन chromatography है, इनके और भी नाम हैं। जैसे कटायन को हम कहते हैं, कटायन एक्सचेंज chromatography को हम एसिडिक आयन एक्सचेंज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एसिडिक आयन एक्सचेंज भी कहते हैं। क्यों? As in cation exchange chromatography negative molecules present and acidic molecules donate its proton. इसमें क्या होता है कि निगेटिव, जैसे मान लीजिए आपकी ठीक, तो इसमें क्या होगा, माइनस है, तो इसमें क्या होगा, इसको एक प्रोटॉन्स मिलेंगे। एसिड जो होगा, एसिड अपने प्रोटॉन्स को, मतलब एसिड में क्या होता है कि H plus ion का, H plus ion concentration ज्यादा होता है, तो ये क्या करेगा, इसको लेगा और कन्वर्ट हो जाएगा सी डबल ओ एच में, ठीक है। तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं, एक और नाम देते हैं एसिडिक आयन एक्सचेंज। उसी तरीके से एनायनिक एक्सचेंज को कहते हैं हम बेसिक आयन एक्सचेंज chromatography. क्या कहते हैं? Basic ion exchange chromatography. यहां पे क्या होता है, OH का कंसंट्रेशन ज्यादा रहेगा, OH माइनस का, तो वो क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा प्रोटॉन्स को। क्या करेगा? प्रोटॉन्स को एक्सेप्ट करेगा। तो इस तरीके से इसके और नाम है। अब मैं आपको बता दूं कि ये तो मान लीजिए जो हम आयन एक्सचेंज chromatography कर रहे हैं, ये उन मॉलिक्यूल्स की chromatography कर लेंगे जिन पे कोई चार्ज प्रेजेंट है, आइदर वो पॉजिटिव हो या निगेटिव हो। लेकिन कुछ ऐसे भी मॉलिक्यूल्स होते हैं जो न्यूट्रल हो-, होते हैं, मतलब नेट चार्ज जो होता है उन पे जीरो होता है। जैसे आप प्रोटीन का ही एग्जांपल ले लो, तो हम कह दें कि प्रोटीन के पास क्या होता है, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव दोनों ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं। प्रोटीन के पास निगेटिव पॉजिटिव दोनों ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि NH3 और यहाँ पे COOH, ठीक है, तो पॉजिटिव निगेटिव दोनों ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं। तो इसके लिए ऐसे मॉलिक्यूल्स के लिए हम क्या करते हैं, एक आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जिसको हम कहते हैं पीआई। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है? आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट पे किसी भी मॉलिक्यूल्स पे नेट चार्ज जो होता है वो जीरो होता है। तो जब हमको ऐसे करना होगा या जिसमें दोनों प्रेजेंट्स हैं या ऐसा मॉलिक्यूल जिसका नेट चार्ज जो है वो जीरो है, तो ऐसे मॉलिक्यूल का करने के लिए हम क्या करते हैं कि ऐसे का करने के लिए मान लीजिए ये है कोई एक मॉलिक्यूल, इसका पीएच अभी क्या है, मतलब इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जीरो है। अब हमारे पास दो दो कंडीशन होगी, एक तो वो कंडीशन जब हम पीएच को हाई रखेंगे, एक वो कंडीशन होगी जब हम हाई पीएच करेंगे, तो उस टाइम पे क्या होगा, the solution have more OH, तो उस टाइम पे हाई पीएच में, मतलब हाई पीएच हम कहते हैं ना कि वन से लेकर के फोर्टीन तक पीएच वैल्यू होती है, तो सेवन जो होता है वो बीच का पॉइंट होता है, इसके इधर एसिडिक होता है, इसके इधर बेस, इधर बेसिक होता है। बेसिक कैसा होता है, जिनके पास OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। तो OH ग्रुप ज्यादा होगा, तो जब इसके पास OH ज्यादा होगा तो ये प्रोटॉन्स को अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, तब ये क्या करेगा, प्रोटॉन्स को अट्रैक्ट करेगा। तो हो गया ना, प्रोटॉन्स को अट्रैक्ट कर रहा है तो मतलब आयन एक्सचेंज chromatography यहाँ पे हो रहा है। उसी तरीके से एक कंडीशन आएगी जब हम पीएच को कम रखेंगे, लो पीएच, लो पीएच होगा तो उसके पास ज्यादा क्या होगा, उसके पास ज्यादा H plus होंगे, ठीक है, ज्यादा उसके पास प्रोटॉन होंगे। तो इस टाइम पे क्या होगा, जब अरे आप देखो कि अगर हमारा पीएच ज्यादा है तो बीड्स जो होंगे इसके पास पॉजिटिव ग्रुप्स होंगे, ठीक है, और हमको पता है कि जब इस पे कॉलम में जो बीड्स हैं उनके पास जब पॉजिटिव ग्रुप प्रेजेंट होते हैं तो वो कौन सा होता है, कटायन एक्सचेंज, और जब उसके पास निगेटिव ग्रुप प्रेजेंट होते हैं तो वो कौन सा होता है, एनायन एक्सचेंज। तो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका करने के लिए दो कंडीशन है, या तो आप पीएच को हाई रखो एक बार, अगर हाई रख के कर रहे हो तो उस टाइम पे कौन सा एक्सचेंज होगा, उस टाइम पे होगा एनायन एक्सचेंज, और अगर आप पीएच को लो रख के कर रहे हो तो उस टाइम पे कौन सा होगा, उस टाइम पे होगा कैटायन एक्सचेंज chromatography. क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, जेल फिल्टरेशन या साइज एक्सक्लूजन chromatography. इसमें क्या होता है, इस chromatography टेक्निक्स में हम क्या करते हैं, साइज के बेसिस पे मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन करते हैं।
इसीलिए हम इसका नाम भी देते हैं क्या, साइज एक्सक्लूजन chromatography. इसको हम क्या कहते हैं, साइज के बेसिस पे मॉलिक्यूल्स को हम एक्सक्लूड कर रहे हैं, इसीलिए हम इसको कहते हैं साइज एक्सक्लूजन chromatography, या इसका एक और नाम है जेल फिल्टरेशन। जेल फिल्टरेशन क्यों कहते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हमारा जो कॉलम रहता है उसमें क्या भरा रहता है, उसमें पोरस जेल बैंड भरे होते हैं, सॉरी पोरस जेल बीड्स भरे होते हैं। जैसे यहाँ पे भी काम क्या करना है, यहाँ पे भी काम यही करना है कि मान लीजिए आप एक कॉलम लीजिए, उस कॉलम में कुछ पोरस बीड्स को भर दीजिए, ठीक। जब आप बीड्स को भरोगे तो वो बीड्स कैसे होने चाहिए, पोरस बीड्स होने चाहिए, मतलब उसमें छोटे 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 पोर्स प्रेजेंट होने चाहिए। मान लो ये आपका बीड्स है तो इसमें ये आपके छोटे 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 पोर्स प्रेजेंट हैं, तो ये कैसे होनी चाहिए, पोरस बीड्स प्रेजेंट होने चाहिए। इसमें हम मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करते हैं on the basis of size and shape, और ये क्या करता है, कॉलम जो होता है उसको हम बीड्स से भर देते हैं, जो पोरस बीड्स। अब आप सोचो कि जब इसको हमने ऐसा कर दिया तो फिर इसके ऊपर हम सैंपल मिक्सचर को डालते हैं, उसके बाद बफर को भी डाल देते हैं। अब ये क्या करेगा, मूव करना स्टार्ट करेगा। तो मूव करना जब स्टार्ट करेगा तो इस बीड्स के अंदर छोटी छोटी छेद प्रेजेंट हैं, पोर्स प्रेजेंट हैं। तो जो छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे जिनका साइज छोटा होगा वो उस पोर्स में जाकर के बैठ जाएंगे, उस पोर्स में जाकर के बैठ जाएंगे। लेकिन जो बड़े मॉलिक्यूल्स हैं वो इस पोर्स में नहीं जा पाएंगे, तो वो क्या करेंगे, वो इस जो खाली स्पेस दिख रहा है आपको यहाँ यहाँ आकर के बैठ जाएंगे, जिनको हम क्या कहते हैं, वॉइड्स। क्या कहते हैं, V O I D S. ये वॉइड्स क्या होता है, उनके बीच की जो खाली जगह होती है उसको हम वॉइड्स कहते हैं। तो जो छोटा मॉलिक्यूल होगा वो तो इसके पोर्स में जाकर के सेट हो जाएगा, बट जो बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे वो इसके पोर्स में जाकर के सेट नहीं होंगे, वो वॉइड्स में जाकर के बैठ जाएंगे। फिर जब हम ऊपर से बफर को डालेंगे या सॉल्वेंट को डालेंगे हम, तो क्या होगा, ये जो मॉलिक्यूल्स होंगे जो पोर्स में नहीं गए हैं वो क्या करेंगे, जगह बना के बाहर आना स्टार्ट करेंगे, हम उनको एक बीकर में कनेक्ट कर कलेक्ट कर लेंगे। तो इसी तरीके से क्या होता है कि जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पहले एलिसिएट होते हैं, वो पहले रिलीज आउट होते हैं, वो पहले बाहर निकल जाएंगे। जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होंगे वो पहले एल्यूट हो जाएंगे, उनको हम क्या करेंगे, बीकर में कंटेन कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, और ज्यादा सॉल्वेंट का फ्लो कराएंगे। तो उस टाइम पे क्या होगा, जो मॉलिक्यूल्स इनके अंदर जाकर के बीड्स के अंदर बैठे हुए हैं अब वो भी निकलना स्टार्ट होंगे, अब वो भी बहना स्टार्ट होंगे, निकलना स्टार्ट होंगे, तो फिर हम उनको भी कलेक्ट कर लेंगे। तो साइज के बेसिस पे हम इसी तरीके से कर लेते हैं।
<coughs> देखो क्या है, mixture put in column after that solvent also. पहले हम मिक्सचर को डाल देंगे, वो मिक्सचर जिसमें हमारा कंपोनेंट्स प्रेजेंट हैं जिनको सेपरेट आउट करना है। जब मिक्सचर को हम डाल देते हैं, देखिए हम मिक्सचर को डाले तो फिर उसके बाद हम यहाँ पे सॉल्वेंट को भी डालना स्टार्ट कर रहे हैं। अब कुछ जो होंगे वो इनके अंदर चले जाएंगे, जो छोटे-छोटे वाले होंगे, लेकिन जो बड़े-बड़े होंगे वो वॉइड्स में जा, चले जाएंगे। और जब हम इसमें सॉल्वेंट्स का फ्लो कराना स्टार्ट करेंगे तो ये जो वॉइड्स में बड़े मॉलिक्यूल्स थे वो क्या करेंगे, रिलीज आउट होना स्टार्ट करेंगे और उनको हम एक बीकर में कंटेन कर लेंगे। उसके बाद हम सॉल्वेंट के फ्लो को बढ़ा देंगे, सॉल्वेंट का फ्लो और तेज होगा तो जो मॉलिक्यूल्स इसके अंदर बैठे हुए हैं वो भी निकलना स्टार्ट होंगे और उनको हम क्या करेंगे, एक अलग बीकर में कंटेन कर लेंगे। और इस तरीके से हम साइज के बेसिस पे कंटेन, मतलब साइज के बेसिस पे chromatography कर ले रहे हैं, साइज के बेसिस पे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट आउट कर ले रहे हैं। या इसका क्या होता है, एक रेफरेंस चार्ट होता है, उस पर लिखा होता है कि ये इस, इस मॉलिक्यूल का इतना साइज होगा, ये इतने बड़े पोर्स में सेट होंगे। तो जो मॉलिक्यूल्स हमें मिलते हैं उसको हम रेफरेंस चार्ट से मैच भी कर सकते हैं कि हाँ ये जो मॉलिक्यूल्स मिला है ये किसका हो सकता है, इसमें क्या प्रेजेंट हो सकता है। तो ये सारी चीजें हम कर लेते हैं, ठीक। उसके बाद इसमें कुछ चीजें होती हैं, जैसे अगर इसमें देखें तो वीएक्स, वीएक्स क्या डोनेट करता है, वीएक्स डोनेट करता है वॉल्यूम ऑफ बीड्स। जैसे मान लीजिए आप एक, आपने एक कॉलम लिया है, इसमें जो बीड्स है ये कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा है, तो ये हमें कौन बताता है, वीएक्स। वीएक्स जो है वो हमें बताता है वॉल्यूम ऑफ बीड्स कितना है। फिर उसके बाद आता है वीओ, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। मैंने बोला ना इनके बीच में जो जगह खाली होती है इसको हम वॉइड्स बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये कोई एक मॉलिक्यूल है, तो ये जो जगह खाली दिख रही है ये क्या कहलाती है, वॉइड्स। तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स कितने हैं। फिर आता है वीटी, मतलब टोटल वॉल्यूम कितना है, वो बीड्स का और वॉइड्स का मिला करके उस कॉलम का टोटल वॉल्यूम कितना कवर हुआ है वो बताता है। फिर आता है वीई, वीई बताता है कि कितना अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट जो है वो रिक्वायर्ड हो रहा है सॉल्यूट को या मॉलिक्यूल्स को बाहर निकलने में, मॉलिक्यूल्स को एल्यूट करने में कितना अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट रिक्वायर्ड हो रहा है, वो कौन बताता है, वीई। और आप सोचो कि एक एक्सक्लूजन लिमिट होती है, एक्सक्लूजन लिमिट बोले तो मान लीजिए हमने कहा कि इसमें हम क्या कर रहे हैं कि पोरस जो है बीड्स प्रेजेंट हैं, इस बीड्स पे पोर्स हैं, तो उस पोर्स की कोई साइज फिक्स होगी ना, ऐसा तो है नहीं कि वो पोर बढ़ता घटता रहेगा, जब जादू मंत्र की तरह बढ़ रहा है घट रहा है बढ़ रहा है घट रहा है, ऐसा नहीं होगा। इसका क्या होगा, कुछ साइज फिक्स होगा। तो एक्सक्लूजन लिमिट क्या होता है? वो लिमिट जहां के बाद चीजें एक्सक्लूड होती हैं, बाहर ही रह जाती हैं। मतलब इसका पोर कितना है तो उस पोर साइज के बाद उससे बड़े जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो उसमें एडजस्ट नहीं होंगे, वो उसमें नहीं आएंगे, तो उसी को हम कहते हैं exclusion limit. The molecular mass of the smallest molecule unable to penetrate the pore. उस सबसे छोटे मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर मास जो उसमें नहीं जा पाया है, मतलब कि ऐसा नहीं कि सबसे छोटा मॉलिक्यूल जो इसमें जा पाया है, वो वाला सबसे छोटा मॉलिक्यूल जो उसमें उसके पोर्स में नहीं जा पाया है, उसके पोर में पेनिट्रेट नहीं कर पाया है। क्यों? क्योंकि वो उसके पोर साइज से बड़ा था, तो पोर साइज से बड़ा था तो पेनिट्रेट नहीं कर पाया है। तो एक्सक्लूजन लिमिट उसे कहते हैं, the molecular mass of smallest molecule unable to penetrate the pores of given gel is said to be gel's exclusion limit. इसी को हम कहते हैं कि ये जेल की एक्सक्लूजन लिमिट है, इस लिमिट के बाहर की चीजों को वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, इस लिमिट के बाहर की चीजों को वो अपने अंदर नहीं लेगा। मतलब उसकी एक लिमिट है, जितना उसका पोर साइज है उतने ही बड़े मॉलिक्यूल्स को अंदर ले सकता है, उससे बड़े को नहीं ले सकता है। तो ये होता है जेल एक्सक्लूजन लिमिट। ये तो बात हो गई साइज की। अब बात करते हैं शेप की। तो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दो टाइप के शेप्स होते हैं उनके, एक होता है फाइब्रस, एक होता है फाइब्रस और दूसरा होता है ग्लोबुलर। ठीक है, फाइब्रस और ग्लोबुलर। तो ग्लोबुलर क्या होंगे? गोले गोले से ऐसे गुच्छे टाइप के ऐसे होंगे, ठीक है। और फाइब्रस क्या होगा? ऐसे पतले से धागे जो लंबे लंबे होते हैं। तो हमको पता है कि कॉलम में क्या प्रेजेंट है, जेल बीड्स प्रेजेंट है, उसमें पोर्स हैं। तो उस पोर्स में जो फाइब्रस मॉलिक्यूल्स होते हैं वो नहीं जा पाते हैं, उसमें सिर्फ ग्लोबुलर मॉलिक्यूल्स जाएंगे। तो जब हम अपने सैंपल को पोर करेंगे उसमें, तो जो ग्लोबुलर मॉलिक्यूल्स होंगे वो तो बीड्स के साथ जाकर के फंस जाएंगे, लेकिन जो फाइब्रस होंगे वो बाहर आ जाएंगे, वो रिलीज हो जाएंगे। तो हम क्या करते हैं, उनको कंटेन कर लेते हैं। हमें पता है कि पहले फाइब्रस ही आएगा, तो हमने जो सैंपल पहले कंटेन किया उसमें हमको पता है कि इसमें कैसे मॉलिक्यूल्स होंगे, फाइब्रस मॉलिक्यूल्स होंगे। और बाद में जो सैंपल आएगा, जब हम और उसके, अ, सॉल्वेंट को और बढ़ाएंगे और तेज से डालेंगे, तो क्या होगा, जो ग्लोबुलर मॉलिक्यूल जाकर के उसमें फंसा हुआ था वो भी सेपरेट आउट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम साइज और शेप दोनों के बेसिस पे चीजों का सेपरेशन कर लेते हैं। There are two shapes present, फाइब्रस और globular. Fibrous molecules can't enter in beads, hence it get eluted first. वो पहले ही रिलीज हो जाएंगे और ग्लोबुलर मॉलिक्यूल जो होता है वो बीड्स में इंटर कर सकता है, इसलिए वो क्या करेंगे, वो लास्ट में रिलीज आउट होंगे। फिर आती है बात HPLC। HPLC बोले तो हाई परफॉर्मेंस लिक्विड chromatography. क्या है? High performance liquid chromatography. इसमें हम क्या करते हैं, ये इसका कुछ ऐसा सेटअप होता है, ठीक है। हाई परफॉर्मेंस लिक्विड chromatography का कुछ ऐसा सेटअप होता है। तो इसमें क्या होता है, एक हाई परफॉर्मेंस लिक्विड chromatography के लिए भी एक कॉलम होता है। इस कॉलम का डायमीटर, इस कॉलम की लेंथ जो होती है वो फिक्स होती है। डायमीटर लगभग 4.6 नैनोमीटर की होती है और लेंथ की अगर हम बात कर, सॉरी हाँ लेंथ की बात कर लें हम तो 150 से 250 नैनोमीटर की इसकी लेंथ होती है। और इसमें हम भर देते हैं, जैसे मान लीजिए सिलिका हमने इसमें भर दिया, सिलिका का पाउडर जो होता है वो हमने इसमें भर दिया, वो स्टेशनरी फेज की तरह काम करेगा। अब इसमें स्पेशल बात क्या होती है, इसमें स्पेशल बात ये होती है कि इसमें हमको प्रेशर देना पड़ता है। इसमें जो हम मूवमेंट कराएंगे वो मूवमेंट, मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट जो होता है वो प्रेशर के थ्रू होता है। प्रेशर देते हैं तब मूवमेंट होता है। तो यहाँ पे एक पंप देखिए लगा हुआ है, ये पंप क्या करता है, ये 450 एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट करता है इस पे देने के लिए। फिर हम क्या करते हैं, इधर से सॉल्वेंट का फ्लो कराते हैं। सॉल्वेंट को किससे फ्लो कराना है, प्रेशर के साथ फ्लो कराना है, प्रेशर देना है, प्रेशर देंगे तब फ्लो होगा सॉल्वेंट। और उस टाइम पे हम क्या करते हैं, इसमें सैंपल्स को इंजेक्ट कर देते हैं, सैंपल्स को इंजेक्ट कर देते हैं। फिर जब इसमें से ये फ्लो करता हुआ जाएगा तो यहाँ पे एक डिटेक्टर लगा होगा। ये डिटेक्टर जो होता है वो मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट करता है। अब मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट कैसे करता है, तो ये मॉलिक्यूल्स कैसे डिटेक्ट करेगा कि इस डिटेक्टर में क्या होता है, यूवी रेज को पास कराया जाता है। तो जब मॉलिक्यूल्स पे यूवी रेज पड़ती हैं तो हर मॉलिक्यूल्स की अपनी अलग-अलग क्षमता होती है यूवी रेज को एब्जॉर्ब करने की। तो वो कितने इंटेंसिटी की यूवी रेज को एब्जॉर्ब कर रहा है उस बेसिस पे हम क्या करते हैं, मॉलिक्यूल्स को हम पता कर लेते हैं। फिर इसी तरीके से उसको देखने के लिए एक स्क्रीन होती है हमारे पास जिस पे हमें ग्राफ बन करके आता है, और ये ग्राफ जब प्लेन रहेगा तो that means कि अभी कोई मॉलिक्यूल्स का ट्रांसफर नहीं हुआ, खाली खाली सॉल्वेंट मूव कर रहा है। और वहीं जब ग्राफ में पीक दिखता है तो ये समझ में आता है कि हाँ मॉलिक्यूल्स भी ट्रांसफर हो रहे हैं, और उसकी इंटेंसिटी बताएगी कि वो कौन सा मॉलिक्यूल है, मतलब कितनी इंटेंसिटी की यूवी लाइट को या यूवी रेज को वो एक्सेप्ट कर रहा है।
इसमें हम क्या करते हैं, column filled with silica powder जो पोलर नेचर का होता है, ठीक है। सिलिका पाउडर कैसा होगा, पोलर नेचर का। हमें दो चीजें इसमें ध्यान रखनी है। अगर हमारा स्टेशनरी फेज पोलर है तो जो हमारा सॉल्वेंट रहेगा वो नॉन पोलर होना चाहिए। अगर हमारा स्टेशनरी फेज नॉन पोलर है तो हमारा सॉल्वेंट जो है वो पोलर होना चाहिए। क्लियर है? <coughs> Column filled with silica powder जो कि पोलर है नेचर में, which behave like a stationary phase, यही किसकी तरह काम करेगा, स्टेशनरी फेज की तरह काम करेगा। और जैसे मैंने बताया कि कॉलम जो होता है उसका डायमीटर, उसकी लेंथ जो होती है वो फिक्स्ड होती है। तो लेंथ जो होगी ट्यूब की वो 150 से 250 नैनोमीटर की होगी, और वहीं अगर डायमीटर की बात करें तो वो 4.6 एनएम की उसकी डायमीटर होगी। प्रेशर लगाते हैं हम यहाँ पे 400 एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम इस सॉल्वेंट पे अप्लाइड करते हैं, जिससे कि सॉल्वेंट का मूवमेंट जो है वो फास्ट हो सके। प्रेशर बढ़ेगा तो सॉल्वेंट का मूवमेंट जो होगा वो फास्ट होगा। अब ये बात याद रखनी है कि अगर स्टेशनरी फेज पोलर है तो जो हमारा सॉल्वेंट है वो नॉन पोलर होना चाहिए, और अगर सॉल्वेंट पोलर है तो स्टेशनरी फेज नॉन पोलर होना चाहिए। फिर उस सॉल्वेंट में जब सॉल्वेंट पास कर रहा है, जैसा मैंने आपको डायग्राम में दिखाया था कि जब सॉल्वेंट पास कर रहा है तो उसमें हम सैंपल को इंजेक्ट कर देते हैं एक इंजेक्टर के हेल्प से, ठीक। सैंपल्स में मतलब सॉल्वेंट को सैंपल में, सॉल्वेंट जब मूव करेगा तो उसमें हम सैंपल को इंजेक्ट कर देंगे। सैंपल is polar. अब आप ये सोचो कि जो हमने सिलिका को भरा है कॉलम ट्यूब में, तो वो सिलिका हमारा कैसा है, वो पोलर है, और हमारा सॉल्वेंट जो है, सॉरी सॉल्वेंट नहीं, सैंपल जो है वो भी पोलर है। तो जब ये सैंपल उस सिलिका के पास जाएगा, जैसे ही उस कॉलम ट्यूब में ये पहुंचेगा तो इसको पोलर को पोलर मिल गया, मतलब उसको अपना दोस्त मिल गया, तो वो उसको वहीं पे रोक लेगा, मतलब उससे बाइंड हो जाएगा। पोलर से पोलर मिला, वो उसको बाइंड कर लिया अपने साथ, वो उसको अपने साथ बाइंड कर लेगा। इसीलिए जो पोलर मॉलिक्यूल्स रहेंगे उनका एल्यूसिएशन जो होगा वो बहुत स्लो होगा, और जो नॉन पोलर होंगे भैया वो सॉल्वेंट के साथ पहले ही निकल जाएंगे। तो अगर हमने सैंपल अपना वो स्टेशनरी फेज पोलर लिया है तो हमें पता है कि इसमें जो बाद में निकलेगा मॉलिक्यूल्स वो कैसे होंगे, पोलर होंगे, क्योंकि हमारा स्टेशनरी फेज पोलर है तो जो सैंपल फ्लो होगा तो उसमें से जो पोलर मॉलिक्यूल्स होंगे वो उसके साथ रुक जाएंगे वहां पे, और नॉन पोलर बाहर आ जाएंगे। लेकिन वहीं अगर हमारा स्टेशनरी फेज नॉन पोलर होगा तो अब तो नॉन पोलर वाले रुकेंगे और पोलर वाले पहले बाहर आ जाएंगे। <coughs> उसके बाद नॉन पोलर जो रहेगा वो इंटरेक्ट नहीं करेगा और वो जल्दी रैपिड फास्ट वो बाहर आ जाएगा, और पोलर जो है वो बाद में बाहर आएगा। तो उसी तरीके से हम करेंगे, पहले एक बीकर में उसको ले लेंगे, फिर दूसरे बीकर में पोलर वाले को कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद उसका डिटेक्शन करेंगे। डिटेक्शन अभी मैंने बताया कैसे करते हैं, डिटेक्टर से करते हैं। उसमें क्या होगा, यूवी रेज को हम पास कराते हैं और यूवी रेज मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनको एब्जॉर्ब करेंगे, और उनको एब्जॉर्ब करेंगे तो उनकी इंटेंसिटी कितनी है एब्जॉर्ब करने की, हर मॉलिक्यूल्स की अपनी अलग अलग इंटेंसिटी होती है, तो उसकी कितनी इंटेंसिटी है उस यूवी रेज को एब्जॉर्ब करने की, उस हिसाब से हम उस मॉलिक्यूल का डिटेक्शन करते हैं। क्योंकि हमारे पास क्या होता है, एक चार्ट होता है कि इतनी मतलब इतना जो, अ, इंटेंसिटी की यूवी रेज को कौन, कौन से मॉलिक्यूल्स, अ, एब्जॉर्ब कर सकते हैं, तो इस चार्ट से हम क्या करते हैं, रेफरेंस चार्ट से उसको मैच कर लेते हैं कि इतनी इंटेंसिटी आई है तो ये कौन सा मॉलिक्यूल हो सकता है, और इस तरीके से हम पता कर लेते हैं कि ये कौन सा मॉलिक्यूल होगा। अब इसमें क्या करते हैं, हम थोड़ा सा कहानी पलट देते हैं, मतलब उल्टी कर देते हैं, जिसको हम कहते हैं रिवर्स फेज एचपीएलसी। हो रहा है एचपीएलसी ही, बस हम उसको रिवर्स कर दे रहे हैं। तो रिवर्स करने का क्या मा-, मतलब होगा कि जैसे हमने कहा कि हमारा जो कॉलम था उसमें सिलिका पाउडर भरा, भरा हुआ था, और ये सिलिका पाउडर किसकी तरह काम कर रहा था, ये पोलर की तरह काम कर रहा था। लेकिन हम इसमें क्या करें, 6 से 10 कार्बन के मॉलिक्यूल्स को डाल दें। अब जब ये सिलिका जो होगा वो कार्बन के मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरैक्ट होगा, जब कार्बन के मॉलिक्यूल्स के साथ प्रेजेंट होगा तो ये नॉन पोलर की तरह काम करने लगेगा। किसकी तरह काम करने लगेगा, नॉन पोलर में कन्वर्ट हो जाएगा। और जो हमारा सॉल्वेंट था उसको हम क्या करेंगे, उसको अब हमको पोलर बनाना है, तो हम क्या करेंगे, वाटर के साथ मिथेनॉल को ऐड कर देंगे, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा पोलर की तरह। तो इसके पहले क्या था कि जो सिलिका था हमारा वो पोलर की तरह काम कर रहा था, हमारा सॉल्वेंट जो था वो नॉन पोलर था, लेकिन हमने कंडीशन को रिवर्स कर दिया। अब हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा सिलिका पोलर की तरह काम कर रहा था उसमें कार्बन मॉलिक्यूल्स डाल दिए और उसको नॉन पोलर में कन्वर्ट करा दिया, और जो हमारा सॉल्वेंट था जो कि नॉन पोलर की तरह था उसको हमने पोलर में कन्वर्ट करा दिया। तो चीजें उलट गई, रिवर्स हो गई, बाकी सारी प्रोसेस वैसे ही होनी है। अब क्या होगा, ये सिलिका जो है ये नॉन पोलर हो गया है, तो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स आकर के इससे बाइंड हो जाएंगे, पोलर वाले पहले सेपरेट आउट हो जाएंगे, नॉन पोलर्स वाले बाद में होंगे। फिर वो डिटेक्शन मशीन में जाएगा जहां पे वो यूवी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करेगा, यूवी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करेगा तो उसकी इंटेंसिटी के हिसाब से हम ये पता करेंगे कौन सा मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो बाकी प्रोसेस वैसे ही होनी है, बस जब हम इस कंडीशन को उलट दे रहे हैं तो इसको हम कहते हैं रिवर्स फेज एचपीएलसी। क्या कहते हैं इसको हम, रिवर्स फेज एचपीएलसी। अब बात आती है एफिनिटी chromatography की।
<coughs> सॉरी, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम चीजों को उसकी एफिनिटी के बेसिस पे सेपरेट आउट करते हैं। क्या करते हैं, उसकी एफिनिटी की बेस पे सेपरेट आउट करते हैं। ऐसे ही हमने लिया, उसमें हम क्या करते हैं कि मान लो आप एक एग्जांपल ये लो कि हर मॉलिक्यूल्स का जब हम, अ, एंजाइम्स पढ़ते हैं या हम कहते हैं ना कि एंटीबॉडी एंटीजन और एंटीबॉडी रिएक्शन जो होता है वो एक स्पेसिफिक एंटीबॉडी का एक स्पेसिफिक एंटीजन होता है। ऐसा नहीं कि कोई भी एंटीबॉडी किसी भी एंटीजन से जाकर के बाइंड कर जाएगा, नहीं होता है। सब अपना स्पेसिफिक होते हैं, उसका अपना स्पेसिफिक एंटीबॉडी होता है, उसका अपना स्पेसिफिक एंटीजन्स होते हैं। तो इसमें भी हम क्या करते हैं, रेजिन्स कह लो या बीड्स कह लो, बीड्स को भरे होते हैं। अब हम क्या करेंगे, जिसका हमको सेपरेशन करना है, मान लीजिए जिस भी एंटीबॉडी का हमको सेपरेशन करना है या जिस भी एंटीजन का हमको सेपरेशन करना है, तो हम क्या करेंगे, उसका मान लीजिए एंटीबॉडी करना है तो एंटीजन लेंगे, एंटीजन का करना है तो एंटीबॉडी लेंगे। तो हम उस एंटीजन का जो स्पेसिफिक एंटीबॉडी होता है वो इस रेजिन पे प्रेजेंट होता है, वो इस रेजिन पे प्रेजेंट होगा। अब क्या होगा, जब हम सैंपल को इसमें डालेंगे तो ये क्या करेगा, ये सबसे बाइंड नहीं होगा, लेकिन इसका जो स्पेसिफिक एंटीबॉडी उस सैंपल में है उससे जाकर के बाइंड हो जाएगा। ये जो एंटीजन है इसका अपना कोई स्पेसिफिक, ये किसी स्पेसिफिक के लिए काम करेगा ना कि हम सिर्फ और सिर्फ इसी एंटीबॉडी के लिए काम करते हैं, तो वो क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ उस एंटीबॉडी को अपने पास पकड़ लेगा, बाकी सबको जाने देगा। तो बाकी सब जाएँगे तो हम क्या करेंगे, उसके बाद इसमें वॉश बफर का यूज करते हैं, और जब हम इसमें वॉश बफर का यूज करेंगे तो जो अनवांटेड चीजें हैं जो बाइंड नहीं हुई हैं वो बाहर निकल आएँगे और उसको हम क्या करेंगे, एक बीकर में कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर क्या करेंगे, हम एल्यूशन बफर डालेंगे। एल्यूशन बफर जब हम डालते हैं तो ये जो एंटीबॉडी और एंटीजन का बॉन्ड बना हुआ है ये इस कोवेलेंट बॉन्ड को ब्रेक करेगा और जो हमें चाहिए था वो क्या होगा, बाहर आएगा और उसको हम एक अलग बीकर में कंटेन कर लेंगे। इस तरीके से chromatography को यूज करके हम साइज के बेसिस पे, शेप के बेसिस पे, चार्ज के बेसिस पे, उसकी एफिनिटी के बेसिस पे, अलग-अलग बेसिस पे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट कर सकते हैं। तो chromatography एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है मॉलिक्यूल्स के सेपरेशन की, और कितनी वैरायटीज हैं इसमें ये तो हमने देख ही लिया। चलिए तब तक के लिए thank you, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।